हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सी आई डी फाकुसारा हाएं सोनी एंटर्टेंबंट टेलिविजिन बार्ण यह जीपेस मुझे कहां लेके जा रहा है गोस्त्राइट फॉर त्री आर्स और यू रीच यूर डेस्टिनेशन अरे भी आदर गंटा प्ली तो जीपेस ने बोला था तीन घंटे पिर से तीन घंटे हलो है स्वीडी हाई मैं वही सोचू दो गंटे से तुमने मुझे फोन क्यो नहीं किया अरे तांगे चरू मेरी नहीं नहीं मैं अपने क्यूट से शोनू के टांगे से की चूँगे तो तो मेरे शोनू बुलती हो ना तो दिल में कुचू कुचू होता है क्या होता है तुम्हारे दिल में कुचू कुचू अरे सर यह मेरा खबरी है इसे जरह में इंपॉर्टन इंफर मिशिन ले रहा हूँ तुम्हारा खबरी? में भी तु देखो ओ स्नेहल पंकज यह कौन सा खबरी है जिसके बारे में मुझे नहीं पता है अरे नहीं मुझे नहीं अरे ट्रिमोनियल वेबसाइट में मिलीथी, सर अच्छी दूस्ती हो ही हमारी हलो अरे नहीं, यह प्रेणी सर क्या हो रहा है? कुछ नहीं, सर पंकज को एक इंपोर्टन्ट फोन आया पंकज को इंपोर्टन्ट फोन आया तो तुम लाग्या कर रहे चलो इधरा तो इंपोर्टन्ट फोन दिया था उसका क्या हुआ एक मिरिट हालो, हाँ, बेपी सॉड़ी थोड़ा काम आगया था अच्छा, तुम पहुझे की नहीं उटल होटेल, यहाँ मैं पूना तक भी नहीं पहुझे तुम होटेल की बात कर रहे हु क्या? सुभा की निखली वी यह यहाँ पता निए यह जीपीएस ने मुझे कहा पहुचा दिया है मैं किसी कच्छी साड़क पर हूँ कच्छी साड़क पर क्यो जा रही हो उसीदा हाइवे लो ना मैं हाइवे से ही जाने वाली थी पर जीपीएस ने दिखाया कि हाइवे पर ट्राफिक है सो आई थौट शॉटकट ले लो पस गई यार तुम्हे काम करो वे रस्ते बेर कोई ना कोई होगा उससे रस्ता पूछ लो ना हाँ मैं किसी से पूछती हूँ हाँ Okay Excuse me Excuse me क्या मुझे पता सकते हैं यह रोड हाइवे पर कनेक्ट होगी या नहीं? जी होगी कितना दूर है हाँ से? हाँ Hello Slayer? Hello Sir क्या हो अपंकर्च? Slayer? Sir यह यह Slayer की गाड़ी है आप लोग? किसी गाड़ी से कुछ लागे आई है? सर शायद मुझरियम किसी गाड़ी में आये होंगे और फिर स्नेहल को सी गाड़ी में ले गए सर ये लोग मेरे हाथ में एक बाराद रहे तो मैं जिन्दा नी चुड़ूगा अंगर जा रहा रहा हूँ स्नेहल की किसी किसा आपको दुश्मन ही खी गया? सर सीधी साधी लड़की थी सर उसकी किसी किसा दुश्मन ही नी थी सर ठीक है अब स्नेहल को जल्दी डूड निका लेंगे ये स्नेहल का बाट पॉस ये लैपटॉप जैसे कीमती चीज गाड़ी में है? सर ये जुर्म लूट पाट के रादे से तो नहीं हो पेरी समझ में बात नहीं आ रही है इस नेहल पॉने जा रही थी तो फिर या इस रास्ते पर क्यो आए? मतलब ये रास्ता पॉना तो नहीं जाता? जीपियस के वज़े से सर जीपियस उसको इस रास्ते पर लेया है जीपियस गलत रास्ते पर लेया ऐसे कैसे हो सकता सर अच्छली क्या हुआ जीपियस ने हाइवे पर ट्राफिक जाम दिखाय था इसलिए उसने ये दूसरा रास्ता ले लिया था मतलब कि इस नेहल किसी बड़ी साज़ेश की शिकार हुई है अधारी का कुछ मिला कर में? कुछ नहीं मिला और ना ही मिलने की कुई कुछाईश है क्यों? ऐसा क्यों कह रही है? तुमको इस गाड़ी में से कुछ अजीब सी स्मेल आ रही है? और ये केमिकल ये से कुछ गन तो है? एक्जाट्ली, केमिकल ये मुझरिम ने निकलने से पहले इस गाड़ी की अच्छे खासी सफाई की है जिंबो को लुक्सी नाम की केमिकल के साथ अब इस गाड़ी में से ना तो कोई उंगली की निशान मिलेंगे और ना ही टीने काम किसी प्रोफेशनल का है? सर, अगर खुनी प्रोफेशनल है तो उसे डूणने में बहुत वक लग जाएगा, सर पंकाज, तुमें कुछ वख के लिए भोलना होगा के स्नेहल तुमारी दोस्त है, एक CID ओफिसर की तरह सोचो राइट, सर स्नेहल के मौम डाइड, अउंटी पंकाज, बिटा, कुछ पता चला? अउंटी, आप फिकर मत करिये, सर, हमारी पूरी टीम है अँटी, आम स्नेहल को डूण लेंगे सुबस सुबस जब कर से निकली थी बहुत खुश थी, जौब इंटर्वी के लिए जा रही थी न, अने उसे कहा भी कि पुना जा रही हो तो ट्रेन में चली जाना, मगर उसने मेरी बात महीं मानी, ये स्नेहल पुने जा रही है, ये कौन कौन जानता है? हम घरवालों को और उसके कुछ दोस्तों को, पुने में कौन सी कंपनी में जा रही थी ये जौब इंटर्वी देने? ओके टिक, वहां से किसी रोहित का उसे फोन आया था, रोहित? तो आप लों के अलावा ये रोहित जानता था कि इसनेहल पुने आ रही है बस यह इंफरमेशन मिल जाए सर, बहुत मदद हो जाएगी हेलो सर्व, मैं हो रोहित, इस कंपनी का एचायर मेनेजर रोहित, शनेहल नाम की लड़की तुमारी कंपनी में आने वाली थी ना? जॉब इंटव्यू के लिए जॉब इंटव्यू है? नहीं तो नहीं तो होगा क्या मतलब है? यह इमेल आपकी कंपनी नहीं बहजा ना? यह तो हमारी कंपनी का एड्रेसी नहीं है किसी ने नकली इमेल से शाहिए बेवकू बनाया कैसा तो ने कि अब तुम हमें बेवकू बना रहे हूँ? अगर आप चाहें तो मैं आपको अपनी कमनी के बॉस से भी मिलवा सकता हूँ हमारी कमनी की सभी पुजिशन्स फुल है और यहां पर किसी भी नौकरी के लिए को इंट्व्यू नहीं चल रहा है सर मतलब यह इमेल भी उनिया प्रादियों ने भेज़ है हूं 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 बहुत लंबी प्लानिंग है ठीकिसिने जो कोई भी है स्नेहल के बारे में बात कुछ जानता है है पंकच ज़रा थंडे दिमाग से सोच कर बताओ, क्या सनेहल की किसी के साथ की दुश्मनी थी? नहीं, सर्थ याद करके बताओ, कभी तो उसने बताया होगा ना कि उसका किसी के साथ जगड़ा होगा? याद करो! देखो, याद, पंकर्ज, जिन्दकी में ऐसा कोई इंसान नहीं है, जिसका कभी न कभी किसी से मनमुटाव नहीं होगा? याद, चोटा-मोटा जगड़ा होगा, याद, किसी से? चोटा-मोटा जगड़ा उसके फ्रेम्स के साथ होगा, लेकिन ऐसी कोई बड़ी बात नहीं होगी, उससे कोई उठा के ले जाए और सर, इस नहल के घर पे किसी किड़नेपर का फोन भी नहीं आया, पैसे मंगने के लिए सर, सर वो मिल्ल क्लास सामी से मिलॉंग करती है, सर, कोई पैसा मंगेगा तो वो लोग डे भी नहीं पाएंगे, सर पंकच, तुमने कहा कि जीपीएस ने उसे गलत राज्से पे भीज दिया ना सर, जीपीएस गलत जानकारी कैसे दे सकती है, सर, आजकल तो हर दूसरा इंसान जीपीएस यूज करता है प्रॉब्लम जीपियस में नहीं है, प्रॉब्लम यह है कि आजकल जिस तरह से कम्प्यूटर, मोबाइल फोन और लैप्टॉप है होते हैं, उसी तरह से जीपियस को भी है किया जा सकता है हाँ, इलकुल हो सकता है, कोई अपराजी इतनी प्लाइनिंग करता है तो भी उसके लिए तो जीपियस है करना है, मामली बात है सर्थ, इछले छे-साथ महिनों में कोछ और ऐसे लोग हैं, जो स्निहल की तरह गाइब हुए सर्थ, इनको भी गाड़ी में से किन्नैप किया गया था, और वो केमिकल भी छिड़का गया था गाड़ियों के अंदर, ताकि सारा सबूत मिट जाया ओ, मैं गॉड़, क्या हो, सर्थ, अब तक मिली यह नहीं पंका जी, ऐसे घबराव मत, समझे, स्निहल को हम ढूंड कर लाएंगे, उसे कुछ नहीं होने देंके, घबराव मत, पुरवी, देखो, क्राइम रंच कर, इंस्पेक्टर समीर, वो इस केस को हैंडल कर रहा, बुलाव से ब्यूरो में सर, गायब हुए सभी लोगों को एक ही तरीके से गायब किया गिया, पहले उन्हें नौकरी या किसी फ्री गिफ्ट का लालज देकर बुलाए गया, फिर जीपीएस हैक करके उनको कार से उठाया गया, उसके बाद वो केमिकल डाला गया, ताकि किसी को कोई सुराग न मिल सक समिधी, सब हमी भी पता चल जुका है, कोई नया सुराग मिला है, कुछ नही चीज जिससे हम मुझीरों के करीब जा सकी, सर, पिछले महीने कुछ ऐसा ही सुराग हाथ लगा था मुझे, रोको साब, यही रुको, यही यही, किदर है, वो सर, उस पेड के नीचे, क्या हूँ, अचलो? नई साब, आप जाएए, अरे, घबरा क्यों रहा है, मैं हूँ ना तुम्हारे साथ? नई साब, मुझे बहुत डर लगता है, अच्छा, वो जगय कहा है? वो सब, वहाँ, पेड के नीचे, लाँ, मुझे दो, यह यह जगय? यहाँ, साब. गयव हुए लोगों मेंसे, एक की लाश को तेजाब डालका, तुम्ही तरह से जला दिया गया था? यह आपको कैसे बता चला के? मतने वाले लोग इन मेंसे कोई एक है, कोई और भी तो हो सकता है. डेंटरल रिकॉर्ड से यह साबित हो चुका है, कि वो लाश विक्टिम नमबर फोर रिचा कुमार की है, यह बाकी लोग जुगा है, वह उनका क्या? नहीं, सर, किसी का कुछ पता नहीं चला, और रिचा के साथ जैसा हुआ है, उसे देखकर यह लगता नहीं है, कि उनमेंसे कोई भी जिंदा बचा होगा. शर, लव सर, स्नेल को नहीं बच्छा, स्नेल को माड़ लेंगे, सर. पंकतच प्रड़ी. दोतलो है, लें इसे बारे. पंकच, आजै. सर, हो सकता है, यह किसी सीरियल गिलर का का म, शायत? नहीं, पुर्वियर. लगताँ नहीं किसी सीडियल गिलर का का म है. क्योंकि नॉर्मलिस सिरियल्किर्द्र यह देपिनेट पैटर्न होती है खोन करने की जान देने की यू नहीं ने पता नीभ क्यों पर सीरेलो लह नहीं लगता है यह देखो वह जूभी है यह तो किसी बी मार रहा है फिर चाहए वो लड़की हो औरत हो यह को insert सब्सक्राइब कोई लियाज नहीं कोई और यह है यह देखो यह नताशा बैचारी नताशा के साथ जब हाथ साथ उसके साथ की बॉइफ्रेंड नहीं था उसका कुल्दीब कुल्दीब माम है उसका जी सर मैंने उसे तीन बार पोच्टाच की फिर लेकिन कुछ खास जानकारी सब मेरी ही गलती है, मुझे नताशा को उस दिन कार में अकले छोड़के नहीं जाना चाहिए था सब को शुरू से बताओ, पूरी बात, डीटेल में सर, नताशा एम आईबी कमपनी में रिसेप्शनिस का जॉब करती थी तब ही एक दिन अचानक उसे किसी बहुत बड़ी कमपनी से अच्छा जॉब ओफर आया सर, एक मिर्ट सर पहली नौकरी में नताशा को सालरी किते थी? सर, वीस हजार रुपे और इस नौकरी में एक लाख रुपे सालरी दी जारी है तुम्हें कुछ अजीब नहीं लगा कि अचानक कोई यतिनी बड़ी नौकरी कि हो देगा? सर, अजीब तो लगा था सर लेकिन हम लोगों ने सोचा शायर इसे एक इसमत का खेल के थे और मैंने अपनी गाड़ी उठाई नाताशा को इंटर्व्यू ले चूड़ने चले जिकोन से रास्ते पे आ गए हम साथ साथ गाड़ी में कुल्दीप कुल्दीप यार तुमसे कितनी बार कहा है मैंने तुम गाया मत करो कितना बही सुरा गाते हो यार अब बाबा, मैं गाना नहीं कहा रहा हूँ मैं यह पूत्रों कि हम लोग कहा आगए यह रास्ता तो अभी देखा नहीं मैंने तुम मैंना फिर जीती एस फॉलो तरो अपनार मिद लगा अब यार हम यकिनन गलत रास्ते पे आगए मैं काम करता हूँ, यूटन लेता हूँ और जो रास्ता हमें पता वही से चलते हैं ओवाई गॉड़ अब क्या हुआ लगता है पंचर हो गई है अब करें यार यहां टाक्सी ओटो कुछ भी मिलेगा भया भया एक मिलेगा यह आसपस के मेकनिक मिलेगा क्या हाँ है न आगे दो किनीमीटर राजे पी है क्या हुआ पंचर हो गया यार मुझे छोड़ दो के माहतक अब कर दोगा लेगा यहां पचास के लूँगा अब कर दो लेगा यार चलो कुल्दीज तो मुझे अकिला चुड़के जा रहे हो मैं बस यू गया और यू आया मुझे तुम्हार सब आना ही नहीं चाहिए था लग यू जाहान तुम अंदर बेटो बाहर मन निकलना मैं बस यू गया और यू आया चलो चलो उसने मुझे कहा भी था उसको अखेला छोड़के ना जाओ मैं आश मिरे उसकी बात सुल लियो थी इसके बाद मेकानिक को लेके तुम वहा पहुचे है आँए के पिद्धे और नंताशा नहीं थी ज네 सफ ये बाइक वाला मिला रवी तो लोगों के साथ आँए। तुम लेकर अवही ठैक्वर्च रिख्याद है तुम्हें वह समय जोना मिला ज़ए है इसलिए नहीं देख पाया अच्छा ये नताशा कोई डाइरी भाईरी कुछ लिखती थी मैना मतलब है रोज का दिन चरिया या फिर मीटिंग्स के शेडियूल्स डाइरी तो नहीं है लेकिन हाँ लेप्टोप जरूर जिसमें वह अपनी जरूरी चीजे लिखा कर दी थी लगए ज़र खोलो से पासवोर 20-04-1987 ये नताशा है? ये वार्दात होए थी छे मार्च को देखना जरा वार्दात से पहले कहा गई थी वो उसका शेडिल चेक करो सर तीन मार्च को नताशा जेडी लाब्स गई थी ब्लड टेस्स करा ने तो सर एक अफ़ते पहले स्नेहल भी वह गई थी जेडी लाब्स तिनी बोरिंग फिल्म दिखाई तुमने मुझे मालूम है सरदर्द हो रहा है हो फिल्म कहीं से भी बोरिंग ने थी अरे इतनी बोरिंग फिल्म थी मुझे भूख लग रही है चलो कुछ खा लेते हम आपर और नहीं मैं कुछ नी खा सकती तुम खालो मुझे ट्वैलास की फास्टिंग करनी है कल मेरा ब्लड टेस्ट ब्लड टेस्ट क्या हो गया तुमको रिलाक्स इस इस जुस्ट ब्लड टेस्स नॉमल रुटीन चेकप अरे यार तुम डरा देते हो ब्लड टेस्ट अच्छा ब्लड टेस्स सिदर गए अगर मुझे कुछ हो गया तब क्या करोगे तुम तो दूसरी आजेगी ना क्या दूसरी ना सबी विक्टिम्स ने गाय बोले से ठीक पहले ब्लड टेस्स करवाया था उसी जेडी लैप से जेडी लैप से चलो एक कड़ी तो मिल गई और सर जिन लोगों को चुना गया था उन्हें एक खास एमेल आया था टेस्ट के कुछ दिन पहले कैसा एमेल? सर एमेल में लिखा हुआ था कि वो ये सारे टेस्ट पांच सु रुपे के अंदर कर सकते हैं सर ऐसा एमेल तो स्नेहल को भी आय था या? पांच सु रुपे के अंदर तो आज कल एक टेस्ट भी मुश्कल से होता है बहुत ज़रा देखू क्या टेस्ट? हाँ देख लिया यार यह तो पूरी की पूरी लंबी चौड़ी लिस्ट है टेस्ट की यह पांच सु रुपे वह ही नहीं सकते हैं कम से कम पंदरा बीस अजार उपे लगेंगे क्या बात कर दा है? हाँ? तो फिर बहुत बड़ी गड़बडे सारुंखे कि इसका तो एक ही मकसद हो सकता है कि टेस्ट करना और लोगों को चुनना तंदुरस्त लोगों को चुनना और फिर उने अगवा करके मार देना पर क्यों? क्यों मार देना? सर, आप लोगों को जरूर कोई गलप फैमी होई है पांचो रुपे में यह सारे प्षस आई नहीं 부드ूए उ zwy तो हम भी कह Fellًwriter एह इतने सारे टेस्ट पांचो रुपे में कैसे हो सकता है इतने सहे धिलत डियालू कैसे हो गई कि यतने कम दामों में यह सारे टेस्ट करने लगी सर, हमने ऐसी कोई मैल भेजी है अच्छा, फोजब छोड़ो, सच यहीं बताओगे या कोई और नुसका आजबाना पड़ेगा हमें एक मेंट सर्, आप इसका राग गलत इंजम लगा कर हमें धंगा नहीं सकते हैं आप जिनके नाम दे रहे हैं, वो लोग हमारे लेब में आये नहीं थे यह देखें, यह हमारे रेकॉर्ड, अम जानते हो नहीं आया थे, उनके घरवालों ने बताया कि तुमारे लाब से ओम टेक्निशन गया थे उनके घर पे लट सैंपल लेने के लिए, पुला सबको, यह लिस्ट देखें बताइए, आप लोगों में से कौन इन लोगों के घर ग मैं भी नहीं गया था, सर, कोई नहीं गया था, तो ब्लट सैंपल अपने आप, उनके घर से ओड़के यहां लाब में आया था, हाँ, यह खुसर खुसर करना बंद करिये, जा जोल से बोलिये, या फिर CID ब्यूरो चल के बात करें, सर, एक्चुलि आप सही कह रहे है, हम वि लिए नहीं, आदर सच तो आपने बोल दिया है, आप पूरा सच बोल दीजी, क्या किया तुम लोगों ने इनके साथ, कहतो रहे हैं, कुछ नहीं किया है, जरूर किसी ने नकली इमेल भेजा हमारे नाम से, मगर उस नकली इमेल भेजने वाले को यह कैसे पता चला कि तुमा मतलब कोई तो है यहां इस लाब में जो अनमुझरिमों को यह डीटेल दे रहा था, क्यों? कुछ यह बताईए, जितने लोग गायब होएं, उन सब की जो ब्लड रिपोर्ट्स नहीं है, उसमें कोई कॉमन बात है, कोई कॉमन एक सी बीमारी हो या फिर ब्लड ग्रूब एक हो, नहीं सर, कुछ भी कॉमन नहीं था, सब के ब्लड ग्रूब एक्दम अलगा लगते, हम, कोदमी कोई पंकच, जब को गाड़ी में बिठाओ, यो रो ले चलो हैं लेकिन मैंने कुछ नहीं किया यह, सर, मैं सच कहता हूं, सर मैं देगो नहीं सर, सर मैंने भी कुछ नहीं किया यह, सर नहीं सर, इन में से तो कोई भी नहीं है जो उस दिन गर पे ब्लेट लेने के लिए आया था आपने ठीक से देखा, हाँ? पुरा यकीन है आपको कि इन में से कोई नहीं था? नहीं सर, क्योंकि वो आदमी ने टोपी लगा रखी थी सर, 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 जेडी लैप्स के बागी के इंपलोईस की कोणी ने निकाल ली है जिन पर हमेशाख है अच्छा, कौन कोन है? एक नहीं सर, चार ऐसे लोग है जिन पर शक ही शक किया जा सकता है सर, सबसे पहला संतोष, इसकी बीवी आट महिने से हॉस्पिडल में थी और इसके पास इलाज के पैसे नहीं थे पता नहीं अचानक इसकी कौन सी लोटरी लग गई कि इसने सारे पैसे देकर अपनी बीवी का इलाज कर लिया जा और सर, ये दूसरा जती ने आठ महने पहले जेडी लैप पे इसकी नोक्री लग वी थी और ये सारे हाथशे शुरू होए शात महने पहले मतलब इसके नोक्री जॉइन्ट करते ही ये सारे हाथशे शुरू होगे बाक्य दो सार, सिध्देश और मालिमी इनकी सालरी 18 और 20,000 है मगर फिर भी, पिछले छे महनों में यह दो फॉरेंट ट्रिप्स कर चुके हैं. अच्छा. संतो, यतिन, सिद्धेश और मालिनी. लगता है फिर से जीडी लाइफ जाना पड़ेगा? हाँ, मैं गया था यूरोप चुट्टिया मनाने के लिए, लेकिन वो पैसा किसी गलत काम से नहीं आया था. मेरे चाचा मेरे लिए पच्छेस लाग रुपे छोड़ गया था अमने वसीयत से. रह मालिनी जी आप भी यॉरोप घुमाई तो आपके लिए भी कोई वसीयत में कोई छोड़ गया था क्या कुछ? नहीं सा, तर रसल मैं सिद्धेश की साथ ही गया थी. सिद्धेश के साथ? एक्शली मालिनी और मैं दूसरे से बहुत प्यार करते हैं. ओ, लव स्टोरी. मैं अपनी बीवी का इलाग परवाया मगर कोई गदत काम करके नहीं. उसके जेवर वेच कर और तोर मेरा तो घर भी गिर भी पड़ा हुआ है. अगर आप चाहें तो मैं उसके पेपर भी दिखा सकता हूँ आपको. हाँ सर, संतोष तो सुबद से शाम तक ऑफिस में ही रहता है. यह कब जाएगा किसी का बलड सांपल लेने? पर जयतिन? जयतिन तो बहुत कम ऑफिस आता है. तब ही आता है जब कोई जरूरी काम हो. अच्छा. तब ही हमाराद मी हो सकता है. यह जदिन का मिलेगा. मैं वादा करता हूँ सर, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊँगा. कुछ भी नहीं बताऊँगा. यह कस्मेवादें सिर्फ फिल्मों में अच्छे लगते हैं. समझे? हमारे काम के नियम तो पता है न तुमें? सर, मैं यह शेयर छोड़कर चला जाओ. सर, मैं मैं देशे चोड़ दूँगा. वो मुझे कभी ढ़ने भाएंगे, सर. सर, प्लीज सर. जते न अपना और हमारा वक्त परबाद मत करो. जब जिसकी आँख बंद होनी है, तो वो तो होनी ही है. समझे? कर दो होना दो होनी है. सर, प्लीज सर. प्लीज सर. जते न जते चोड़कर चाहिए है. लो कर दूरे कर दो कर दो कर दो कि अहितार हुई कर दो कि भूल प्राफ। लद इन? खोले। सेर गुआ रहे हैं सेर अंदर लिछ दू रहा है। जतिन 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 जए अब अधनल किसने क्या ये। किसके लिए काम कटे हैं तुम वहार राख सब जिए अधनल जात्र, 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 जात्र. वाक सब्तेक्सक्ती? करेंग एहां? सरर, सर्घ, शायद इस हार्ट इस्स से कुछ पता चल Sc пользовater. जात्र, पर प्री फार्ट नूने नाम के जार से नहीं रहा है, जात्ययां.. 構ना, मेपरे क्वार्ट जार है ना? जो किसी के एफ शरीर के अंदर चले जाए तो पांच मिनिट के अंदर-अंदर खतम हो जाता है अदमी? आज सर, बहुत ही खतरनाग जहर है और ये जहर बहुत ही खुफिया तरीके से चिपा करके रखा गया था इसकी इस अंगूठी में बस ये इस अंगूठी में छिपा करके रखा ये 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 अक्व ये जहरो ये इच्छोटी से इन इस फिर था उजय है ये इस अंगूठी में अबस इस अंगूठी में एस एगूमया जाए ते पेन बहार निकलती है यह है और जैसे ही उसी इसके उली पे लगी देखते ही देखते ही पूरे शरीर में यह गहर फैल गया लेकिन सर जतिन अपने आपको मारेगा क्यों प्रदी जतिन को पकड़े जाने का डर था एक बात तो पक्किया है कि जतिन अपने बॉस से जिसके काम कर रहा था उससे बहुत डरता था इतना डरता था कि जब इसे पता चला कि हम इसे पकड़ में आ रहे हैं तो इसने कुद्धकुशी कर ली ताकि इसके जरीया मुसके बहुत सक ना पहुंचे समझे यह मामला सिर्फ किड्नैपिंग और सीडेल किलिंग का नही रहा बहु बहुत ही खतरना बहुत ही बड़ा चक्कर जिसमें कोई बड़ी गैंग इन्मॉल्ड है कोई बड़ी गैंग वो वो गैंग जिसकी निशानी है हांक सर लैप्टॉप में कुछ नहीं मिला सारी फाइल्स खुद बखुद डिलीट हो गई ऑटो डिलीशन के वज़े से और हाट डिस्क सर हाट डिस्क भी डैमेज होगी थी सर वगर एक लिए समने रिकावर कर लिये है हाँ सर अरे इसने सो सौ से भी जादा नाम है सर स्नेहल के साथ और जितने भी लोग गायव होते सर सब उस लिस्ट में मगर सर किसी को भी कोई बीमारी नहीं है ज़रूर ये लिस्ट जतिन ने जीड़ी लैब में से चुरा कर अपने बॉस को दे दी पर कौन कौन हो सकता है इस लिस्ट में से जिसकी मौत का नंबर आधिया है, कौन हो सकता है एक काम करो, इसमें जितने भी नाम है, जितने भी लोग इन सब पोन करो सतर करो उनको, उनको उलो, उनकी जान को खत्रा है क्या? अजिन, नहीं, मैं मजाक नहीं कर रही ह। मैं वाके इसी एडी से बोल रहे ह। आपकी जान को खत्रा है, इसलिए जब तक हम ना कहें, आप प्लीज घर से बाहर मत निकलने क्या? नोक्री का बूलावा? मत जाना अलिशा पर मैं तो निकल नहीं वाली हूँ नहीं, घर से मत निकलना आप आलिशाप, आलिशाप, हेलो, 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 आलिशाप क्या हुआ फ्रेड़ी? फ्रेड़ी, क्या हुआ? सर, आलिशाय नाम की एक लड़की को नोक्री के लिए इंटर्वियू का बुलावाया था अब उसका फोन बंद आ रहे है, सर इस वक्त कोन आ गया? अलिशा? जी, आप कोन? C.I.D. मतलब मुझे जो मॉडलिंग ओफर मिला था, वो जूठा था वो लोग मुझे किड्नैप करने वाले थे हाँ, पर अब घबरानी के कोई जरुत नहीं है अलिशा अब इंटर्विय के लिए जाएगी भी और उसे कुछ होगा भी नहीं नहीं सर, मैं इंटर्वियू के लिए नहीं जाओंगी सर सर मुझे बहुत डला करा है तुम नहीं जाओगी, तो यह और जाएगा अलिशा बनके अलिशा यह और लाएगी तुम अलिशा लाएगी बद्राण के लिए अलिशा जाएगी तुम अलिशा आपको जाना का है मुझे यहां तक मैं भी बताती हूं कापको भी स्वी बताती हूं आब अ कि अ कड्या अ किया तुम्ने अलिश्य के बजाए किसी और को लिए करा गए अरे भाइ इसने मेरी आक खालती आटी कर चिती और मोबाइल उसी कह था त्वालीश्य का भी ब्लड मुखका पे ए तेरी कह संत्र हुआ सिल एंगे हेलो, बेड़फोल, मुझे दुन्रेथी गया, लोव में आ गया तुम्हारे पास, हाँ, चलो, चाड़, चाड़, भागने की कोशिष, ब्यूटी विद ब्रेन्स, हाँ? क्या हुआ? तुम्हों क्या मक्ख्य मार रहते हैं, वो तो अच्छे वो में टायम पे आ गया, तलाशिलों इसकी वरावर से. जूदे में क्या है? खुदी देख लो, निकालो, निकाल, इपना टाइम लगाता है रहे तु, हाँ? क्या हुआ भाई? ट्रैकिंग डिवाइस, तुम्हों ने ठीक से चेक नहीं क्याता है, और तु हिरोईन, कौन है तु? तुम्हों लोगों की मोर्थ. अच्छा? शीयले. भागो! पुरवी? शीयले. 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 जल्दी. जल्दी! कोई है? पारा, पारा, जल्दी! आये, बहार, आये, आये, जल्दी! इस तरफ, समाल के! जल्दी! श्रेहल! पांगे! मुझे लगा, मैं यहांसे कभी नहीं कली नहीं पाऊंगे! पागल हो गया! तुम कही दी होती ना? मैं तुम्हें बच्चा के ले जाता! तुम इतना पसंद करते हो, उजे? तुम्हें 10 किलों का मुगा, तुम्हें डूंटे-डूंटे! पागल, जलो! जलो, यहांसे जल्दी जलो! इसनी आस्तानी से तुझे मरने नहीं देंगे! जलो, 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 कि अंसान की शरीर की अंगों की थ्रसकरी का इना बड़ा वेवार चल रहा है हाँ जेडी लैब्स यसे और भी लैब्स है जहां से हम लोगों के डाटाबेस चुराते हैं और उन में से सहद मन लोगों को चुनते हैं ताके उनके और गंस बेच के करोड़ रुपे हम विदेशी से कमा सके किन विदेशी ओ को दुनिया बर के विदेशी एक खास वेब साइट पर आते हैं जहां पर इंसान के शरीर की अलग अलग पुर्जों की निलामी होती है एक बार पैसे हमारे एकॉंड में आ जाए तो क्लाइन के ब्लड ग्रूप बले इंसान को हम धुंटे हैं उस लिस्ट में से उसके बाद उनको पांसो रुपे का टेस्ट वाला मेसेज भेशते हो ताकि ये पता कर सको के उनका गुर्दा, लीवर या फिर दिल तुम्हारे क्लाइन से मैच होता है या नहीं बिल्कुल ठिक मैच होने के बाद हम उसे इंट्रिव्यू के लिए बुलाते हैं ठीक उसी तरह जैसे मकडी एक मकडी को लारच के जाल मफसाती है इतना सब कुछ करने के बाद भी इतनी बेश्यरमी से आसर है अपने किये पे जरा भी शर्मिंदा या पच्तावा नहीं हो रहा तुम्हें तो मुझे तुम लोगों पेयारी इस हैडी मुझे पगड़ने से तुम्हें क्या लग रहे है तुमने बहुत बड़ा तीन मार लिय हमारे से ओर्गन गेंग को पकड़ना ऐसा है जैसे समुंदर में से लोड़ा पानी निकानना अच्छा पहले ये बता ये बता तेरा बाप कौन है मारो मुझे में यह जाता हूँ कि तो मुझे मार दो क्योंकि अगर में जिन्दा पकड़ा गया ना तो मेरा बॉस मेरे दोस् मेरे घरवाले सबको मार देगा हूँ कौन है तुम्हारा बॉस और कौन-कौन लोग शामिले तुम्हारे इस दंदे में इसका जवाब आप मेरे मुझे कभी सुदनी पाओगे एससे पी साहब बॉस एक बुरी खबर है हमारे और्गन गैंग वाली आँख सीएडी वालोने बंद करदी है मगर इससे पहले रनवी सीएडी वालों के हाथ लग पाता उसने अपनी चान देदी है सीएडी वालोंने हमारी हजार में से एक आँख बंद कर भी दी तो क्या वो एक आँख बंद करेंगे तो उसके जवाब में हम सौ आँखें और खोलेंगे अब आएगा मज़ा खेल का